Tejashwi Yadav ने दुबई से मैसेज भेजा है Bihar वासियों के लिए। Bihar में जल प्रलय की पूरी संभावना है। इस बीच Tejashwi Yadav दुबई में चिंतित हैं और उन्होंने मैसेज भेज दिया है लंबा चौड़ा Bihar वासियों के लिए। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav दुबई में हैं। पिछले कई दिनों से, सप्ताह भर से ज्यादा का वक्त बीत चुका, Tejashwi Yadav दुबई में प्रवास कर रहे हैं और अभी जो जानकारी है उसके मुताबिक 3-4 अक्टूबर तक Tejashwi Yadav Bihar लौटेंगे। लंबा प्रवास है, लेकिन Bihar में इधर बवाल हो गया। दरअसल पानी का जलस्तर इतना तेजी से बढ़ने लगा Bihar में कि अब जल प्रलय की संभावना है। Bihar में आने वाले कुछ घंटे जो है काफी, अगर कहा जाए अलार्मिंग सिचुएशन वाले हैं, क्योंकि जिस तरह से Bihar के जो इलाकों में कई सारे लगभग 13 जिलों में बाढ़ का खतरा तेजी से मंडरा रहा है। बाढ़ नहीं बल्कि भीषण बाढ़ कहिए, और 56 साल में ऐसा नहीं हुआ है जो Bihar में होने जा रहा है। पानी छोड़ा जा रहा है धीरे धीरे और जलस्तर नदियों का लगातार बढ़ता चला जा रहा है। इस बीच Tejashwi Yadav ने चिंता जाहिर की है, दुबई से चिंता जाहिर की है, उन्होंने ट्वीट किया है और ट्वीट में क्या कुछ लिखा है नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने, आपको वो ट्वीट दिखाते हैं क्योंकि चिंतित हैं। Tejashwi Yadav Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री हैं और अभी फिलहाल में नेता प्रतिपक्ष हैं, सबसे बड़ी पार्टी के नेता हैं विपक्षी पार्टी के, और Tejashwi Yadav चिंतित हैं और उन्होंने लिखा है, Tejashwi Yadav ने जो बातें लिखी हैं, नेपाल में हो रही निरंतर बारिश से कोसी के जलस्तर में वृद्धि के कारण कोसी बराज के सभी फाटक खोल दिए गए हैं। कोसी नदी का जलस्तर छप्पन वर्षों का रिकॉर्ड तोड़ सकता है। Tejashwi Yadav चिंता जाहिर कर, कर रहे हैं और कह रहे हैं कि कोसी नदी का जलस्तर छप्पन वर्षों का रिकॉर्ड तोड़ सकता है। आगे वो लिखते हैं, कोसी तटबंध के भीतर बांध एवं नहर के नजदीक बसे क्षेत्रवासियों को सचेत, सतर्क, सावधान एवं सुरक्षित रहने का विनम्र आग्रह करता हूं। प्रशासन की तरफ से भी हाई अलर्ट जारी किया गया है। आगे वो लिखते हैं, राजद के पार्टी कार्यकर्ता भी लोगों की सेवा के लिए तत्पर और सजग हैं। प्रशासन एवं सरकार से आग्रह है कि लगातार मॉनिटरिंग कर चौकन्ना रहकर लोगों को सावधान करें एवं उन्हें सुरक्षित रखें। Tejashwi Yadav चिंतित हैं, दुबई में हैं पर चिंता उन्हें सता रही है बिहार के लोगों की। बिहार के लोग डूब उतरा रहे हैं। इतना ही नहीं, Tejashwi Yadav के इलाके राघोपुर में भी लोग परेशान हैं, पानी में डूबे हुए हैं। ऐसे में Tejashwi Yadav को खोज तो जरूर रहे होंगे, क्योंकि उनके विधायक हैं Tejashwi Yadav, सूबे के नेता प्रतिपक्ष हैं, पूर्व के डिप्टी सीएम हैं, दो दो सीएम के बेटे हैं, तो ऐसे में जनता तो उनसे उम्मीद ज्यादा रखेगी। खैर, Tejashwi Yadav दुबई में हैं, दुबई से चिंतित हैं, सरकार को भी सजग कर रहे हैं, सरकार से कह रहे हैं, अपील कर रहे हैं हाथ जोड़कर कि आप इलाके के लोगों को सुरक्षित रखिए, जो बाढ़ प्रभावित इलाके के लोग हैं उनको सुरक्षित रखिए, चौकन्ना रहिए, मॉनिटरिंग कीजिए। और आरजेडी के लोग भी चौकन्ने हैं, मॉनिटरिंग कर रहे हैं। और नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav दुबई से बैठकर जरूर मॉनिटरिंग कर रहे हैं, क्योंकि वो चिंतित हैं, कह रहे हैं कि छप्पन साल का रिकॉर्ड टूट सकता है, बिहार में जल प्रलय आ सकता है, इसकी पूरी संभावना है। पहले से ही अलार्म, जो अलार्मिंग सिचुएशन के लिए अलर्ट कर दिया गया है लोगों को। प्रशासन इलाके में सतर्क है, जो रिपोर्ट्स बार-बार आ रहे हैं, आपको थोड़ा वो रिपोर्ट भी बता देंगे कि अभी की क्या स्थिति है। लेकिन Tejashwi Yadav चिंतित हैं, भले ही दुबई में हैं, नेता प्रतिपक्ष हैं, सरकार को सतर्क करना उनकी जिम्मेवारी है और वहां से वो सतर्क कर रहे हैं सरकार को। कह रहे हैं कि राजद की पार्टी के कार्यकर्ता, जो मैं वो जो लाइन लिखा है उन्होंने कि सरकार को उन्होंने जिस तरह से सतर्क किया है, वो लाइन फिर से पढ़कर सुना दूं कि राजद के पार्टी कार्यकर्ता भी लोगों की सेवा के लिए तत्पर और सजग हैं। सेवा के लिए आरजेडी के लोग तत्पर और सजग हैं, Tejashwi Yadav बता रहे हैं। आगे लिखते हैं, प्रशासन एवं सरकार से आग्रह है कि लगातार मॉनिटरिंग करें, चौकन्ना रहकर लोगों को सावधान करें एवं उन्हें सुरक्षित रखें। तो लोगों के सुरक्षा की चिंता Tejashwi Yadav को सता रही है, भले ही वो दुबई में है, विदेश में है, विदेश यात्रा पर हैं, लंबे प्रवास पर हैं और पिछले एक सप्ताह से ज्यादा का वक्त बीत गया है और बताया जा रहा है कि तीन चार अक्टूबर को लौटेंगे। हालांकि वहां से उन्होंने कल ऐलान भी किया स्मार्ट मीटर को लेकर। जी हाँ, स्मार्ट मीटर को लेकर भी वो चिंतित हैं। इधर आरजेडी ने ऐलान कर दिया है कि वो इसके लिए आंदोलन करेगी। बिहार के लोगों को स्मार्ट मीटर नहीं भा रहा है। वैसे में Tejashwi Yadav ने दुबई से बैठकर ही ऐलान कर दिया कि हम आंदोलन करेंगे। चिंतित हैं Tejashwi Yadav, बिहार की चिंता उन्हें सता रही है। आज उन्होंने अपराध पर भी एक लंबा चौड़ा ट्वीट किया है, जिसमें महिलाओं के साथ जो अपराध हो रहा है उसका उन्होंने जिक्र किया है। चिंतित है Tejashwi Yadav, दुबई में भले ही हों, लेकिन दुबई से लगातार वो बिहार के लोगों की चिंता कर रहे हैं। चिंता उन्हें सता रही है, सरकार को सजग कर रहे हैं, सरकार के अधिकारियों को कह रहे हैं कि आप सजग रहिए, सतर्क रहिए और लोगों की सुरक्षा पर ध्यान दीजिए। आरजेडी के लोग भी लगे हुए हैं। तो Tejashwi Yadav दुबई में बैठकर चिंतित हैं। हम आपको बताएं, जो Tejashwi Yadav जिस बात की चर्चा कर रहे हैं, बिहार में छप्पन सालों बाद ऐसा मौका आने वाला है, जैसा कि चेतावनी दी गई है आईएमडी के द्वारा, और बिहार के तेरह जिले इससे प्रभावित होंगे। उत्तर बिहार के ये जिले हैं जो बाढ़ के प्रभाव में हर साल चपेट में आ जाते हैं। लेकिन अभी जो कल से खबरें आ रही हैं जिस तरह से कि बड़े पैमाने पर वाटर डिस्चार्ज किया जा रहा है और कोसी और गंडक में जलस्तर काफी तेजी से बढ़ रहा है। लगातार जो सूचनाएं मिल रही हैं उसके मुताबिक बता दें कि तेरह जिलों में भीषण बाढ़ की संभावनाएं बनी हुई हैं और गंडक और कोसी आने वाले समय में अपने इलाके में तबाही मचा सकती है। जी हाँ, जल प्रलय आ सकता है। जिस तरह से नेपाल में भारी बारिश हो रही है और उसके बाद नदियों का जलस्तर तेजी से बढ़ रहा है, उसके बाद गेटों को खोल दिया गया है। कोसी बराज से छप्पन गेट खोल दिए गए हैं। अभी थोड़ी देर पहले की अगर रिपोर्ट की बात करें, बारह बजे तक शनिवार को कोसी बराज के छप्पन गेट खोले गए हैं। जल संसाधन विभाग की ओर से जो सूचनाएं दी जा रही हैं उसके मुताबिक कोसी में छह दशमलव आठ लाख क्यूसेक पानी पहुंचेगा। कोसी बराज खोले जाने के बाद सुपौल में जिला प्रशासन माइकिंग कर रहा है, वो तस्वीर भी आपको दिखा देते हैं। और सुबह के सात बजे तक चार लाख अठारह हजार क्यूसेक पानी डिस्चार्ज किया गया। यानी नेपाल में भारी बारिश हो रही है, छप्पन सालों का रिकॉर्ड टूट सकता है। छप्पन सालों में ऐसा नहीं हुआ था, अब हो सकता है। इसको लेकर नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav चिंतित हैं। दुबई में है, विदेश में भले ही बैठे हुए हैं, लेकिन वहां से चिंता जाहिर कर रहे हैं। कई सारे ट्वीट्स उन्होंने किए हैं सुबह से लेकर, और कल तो वो लाइव भी आए थे और स्मार्ट मीटर की बात कही थी। अभी थोड़ी देर पहले उन्होंने बाढ़ को लेकर चिंता जाहिर की है। हालांकि इलाके से के लोगों को भी वो सजग और सचेत रहने की अपील कर रहे हैं।
पर लगता है कि थोड़ी देर हो गई है, क्योंकि पानी तो छोड़ ही दिया गया है। पानी धीरे धीरे इलाके में बढ़ रहा है। शायद थोड़ा पहले और सचेत कर देते तो लोग अपने घरों को छोड़कर चले जाते। खैर, Tejashwi Yadav चिंतित हैं, नेता प्रतिपक्ष चिंतित हैं, भले ही विदेश में हैं, भले ही दुबई में हैं, आएंगे तो आंदोलन करेंगे, क्योंकि स्मार्ट मीटर पर उन्होंने आंदोलन छेड़ने का ऐलान कर दिया है। सरकार की हवा भी टाइट हो गई है, क्योंकि Tejashwi Yadav आंदोलन करेंगे, विदेश से लौटेंगे तो। खैर, उसके पहले ही बड़ी आपदा आ गई बिहार के अंदर, तो अब करे तो क्या करे, विदेश में है तो कैसे दौड़कर चले आएंगे। इससे पहले भी हालांकि जब Bihar में मानसून सत्र हो रहा था उस वक्त भी Tejashwi Yadav बाहर चले गए थे, आखिरी वक्त में आए थे जरूर, लेकिन सत्र में शामिल नहीं हुए थे। खैर कोई बात नहीं, जिस तरह से विदेश में है चिंता जाहिर कर रहे हैं, आने के बाद आंदोलन भी करेंगे Tejashwi Yadav, तो चिंतित हैं और Bihar वासियों को सजग और सतर्क रहने की जरूरत है। साथ ही साथ बिहार सरकार भी सचेत हो जाए, क्योंकि सजग रहे, सतर्क रहे और लोग जो है सुरक्षित रहे, ये Tejashwi Yadav ने, नेता प्रतिपक्ष ने दुबई से मैसेज भेजकर कह दिया है। तो अब Tejashwi Yadav आएंगे, अगर सरकार सजग, सचेत और सतर्क नहीं रहेगी तो फिर सरकार की हवा निकालेंगे। तो खैर अभी तो फिलहाल उन्होंने अपना मैसेज भेज दिया है। नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav दुबई में हैं, आएंगे तो बिहार के लोगों के बीच जाएंगे, लेकिन फिलहाल अभी जल प्रलय का की संभावना अचानक से बीच में आ गई तो करे तो क्या करें। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।